दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग त्रिकोणमिति चैप्टर के सिद्ध करने वाले प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, ठीक है। तो आपको ऐसे ही क्वेश्चन दे दिया जाएगा, मतलब साइन कॉस टेन कुछ भी लिख करके दे दिया जाएगा और बीच में बराबर रहेगा। इसका मतलब क्या है, ऐसे ही लिख दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा सिद्ध कीजिए, यानी कि आपको ये सिद्ध कर देना है कि बराबर के इधर जो ये पूरा लिखा है और बराबर के इधर जो पूरा लिखा है दोनों बराबर है। वैसे ही इसमें आपको सिद्ध करना है कि ये और ये दोनों बराबर है। तो चलिए सबसे पहले हम इस पहले वाले क्वेश्चन को हल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले ये समझ लीजिए कि बराबर के इधर जो लिखा है, यानी कि बराबर के इधर यहाँ पे ये पूरा चीज़ जो लिखा है इसको हम लोग बोलते हैं बायां पक्ष, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं एल एच एस, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड। और बराबर के इधर जो लिखा रहता है दाहिनी तरफ, इसको बोलते हैं दायां पक्ष, यानी कि आर एच एस, यानी कि राइट हैंड साइड, ठीक है। तो इनको सिद्ध करने का तीन तरीका होता है, मैं आपको बता दूं, सिद्ध करने वाले जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनको सिद्ध करने का तीन तरीका होता है। तो यहाँ पे हम लोग केवल एक तरीका से सिद्ध करेंगे सवालों को, बाकी दो तरीका मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो तीसरा तरीका क्या है मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले हम ये एल एच एस को लेते हैं और हल करके छोटा कर लेते हैं, फिर हम लोग आर एच एस को लेंगे और इसको हल करके छोटा कर लेंगे, और जो छोटा वाला दोनों है वो एकदम सेम रहना चाहिए। अगर सेम आ जाता है तब तो समझिए सिद्ध हो गया है, ठीक है ना। तो वही काम हम करने वाले हैं क्योंकि वो सबसे आसान विधि है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एल एच एस लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एल एच एस यानी कि बायां पक्ष, और एल एच एस पूरा ये है, तो सबसे पहले एल एच एस लिखेंगे और पूरा का पूरा यही उतार लेंगे। तो ये हो जाएगा एक बटा one minus cos theta plus ये हो जाएगा एक बटा वन प्लस कोस थीटा, ठीक है ना। तो हम लोग इसको कैलकुलेट करके आगे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बता दूं कि जब भी आप लोग सिद्ध करने वाला प्रश्न हल करेंगे तो जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एल एच एस लिया, तो इस एल एच एस में सभी स, केवल साइन कोस रहना चाहिए, मतलब छह त्रिकोणमितीय अनुपात होता है ना, sine cos tan cot sec cosec. तो जब भी हम लोग सिद्ध करेंगे तो उसमें केवल साइन और कोस ही रहना चाहिए, उसके अलावा कुछ भी नहीं रहना चाहिए। अगर दूसरा कुछ है तो उसको हम साइन कोस में बदल लेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इसमें आप देख सकते हैं केवल कोस है, यानी कि कोस थीटा है, और कोस थीटा के अलावा कुछ भी नहीं है, तो हम इसको केवल कैलकुलेट करेंगे। लेकिन मान लीजिए अगर इसमें सेक थीटा कहीं पे आ जाता या फिर टेन थीटा आ जाता तो उसको हम साइन थीटा और कोस थीटा में बदल लेते हैं, ठीक है ना। कैसे बदलेंगे, इन्हीं सब सूत्रों का यूज करके। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि जब भी आप सिद्ध करने वाले प्रश्नों को हल करेंगे तो आपको ये सूत्र पूरा याद होना चाहिए। यहाँ पे आपको जो सूत्र पूरा दिख रहा है और यहाँ पे जो आपको सूत्र दिख रहा है, ये सब सूत्र पूरा याद होना चाहिए। इनको मैंने याद करने का तरीका बता दिया है पिछली वीडियो में, उसका लिंक मैं यहाँ पे ऊपर दे दूंगा, ठीक है ना। तो चलिए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, साइन कोस में बदल लेंगे, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसमें साइन कोस में पहले से बदला हुआ है, मतलब केवल कोस थीटा है और उसके अलावा कुछ नहीं है, टेन कॉट कुछ भी नहीं है। तो हम इसको बस कैलकुलेट करेंगे। तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे देखिए, तो यहाँ पे सबसे पहले समझिए भिन्न को हल करने का एक तरीका, जैसे मान लीजिए तीन बटे दो लिखा है और चार बटे पाँच लिखा है, बीच में प्लस लिखा है। तो इसको, इस भिन्न को अगर आपको हल करना है तो कैसे हल करेंगे। पहला तरीका होता है कि हरों का एलसीएम लेकर के हल करें। दूसरा तरीका मैं आपको बता दूं, ऐसे होता है, तिरछा हल किया जाता है, मतलब तिरछा गुणा करते हैं ऐसे ऐसे। तो पाँच का तीन में गुणा करेंगे पंद्रह, प्लस लगा दीजिए, दो का चार में गुणा करेंगे आठ बटा, नीचे भी गुणा करते हैं दो पाँच दस, तो पंद्रह आठ कितना हो जाएगा, तेईस बटे दस। तो ये तरीका होता है, तो यही तरीका हम इसमें लगाएंगे। तो देखिए ये भी पहला भिन्न है क्योंकि मेन बटा ये है, ये दूसरा भिन्न है। तो इस नीचे वाले का ऊपर गुणा करेंगे, इसका ऊपर गुणा करेंगे, तो वन प्लस कॉस थीटा का एक में गुणा करेंगे तो वन प्लस कॉस थीटा आएगा, बीच में प्लस है प्लस लगा दीजिए। वन माइनस कॉस थीटा का एक में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा, फिर बटा, अब यहाँ पे नीचे नीचे गुणा करेंगे तो इसका हमें इसमें गुणा करना है, तो ऐसे लिख लेते हैं वन माइनस कॉस थीटा और इंटू ये हो जाएगा वन प्लस कॉस थीटा। अब यहाँ पे ऊपर देखिए ये कॉस थीटा से कॉस थीटा कट जाएगा, एक एक कितना हो जाएगा दो और बटा, अच्छा नीचे वाला देखिए one minus cos theta into one plus cos theta. तो देखिए यहाँ पे एक सूत्र होता है, सूत्र क्या होता है, एक कोष्टक में ए माइनस बी, दूसरे कोष्टक में ए प्लस बी, यानी कि बीच में यहाँ गुणा है। तो अगर इनका गुणा करते हैं तो ये आता है A square minus B square, ठीक है ना। अगर हम लोग ए माइनस बी और ए प्लस बी का गुणा करें तो A square minus B square आता है। इसका मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर देखिए ये ए हो गया, ये बी हो गया, तो ए माइनस बी, और देखिए ए हो गया बी हो गया ए प्लस बी, तो इनका गुणा करेंगे तो ये आएगा एक का square minus cos square theta इतना आएगा, ठीक है ना। बिल्कुल यही सूत्र लगा के हम कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा दो बटे वन माइनस एक का स्क्वायर एक ही होगा, और ये कॉस स्क्वायर थीटा को कॉस स्क्वायर थीटा रहने देते हैं। तो देखिए हमने इतना इसको हल कर लिया, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, अब हम ये आर एच एस उठा लेते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे आर एच एस यानी कि दायां पक्ष। तो आर एच एस क्या है, टू कोसेक स्क्वायर थीटा, तो ये हो जाएगा टू और कोसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो मैंने आपको अभी बता दिया कि जब भी हम लोग एल एच एस लिखेंगे और आर एच एस लिखेंगे तो उनमें केवल साइन कोस हम करते हैं, बाकी टेन कॉट कुछ भी दिया रहे उसको हम साइन कोस में बदलते हैं। तो इसमें देखिए कोसेक है तो इसको हम साइन या कोस में बदलेंगे। तो कैसे बदलेंगे, देखिए इसके लिए यही सूत्र हमें देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे तो देखिए कोसेक का सूत्र होता है एक बटे साइन थीटा। यहाँ पे ये जो दो दो घात लगा इसको मैं हटा देता हूँ।
कोसेक थीटा बराबर होता है एक बटे साइन थीटा। यहाँ पे अगर हम सूत्र बनाना चाहें तो दो दो घात लगा दें तो कोसेक स्क्वायर थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा भी बन जाएगा, तीन तीन घात लगा दें फिर भी सूत्र बन जाएगा। मतलब दो दो घात तीन तीन घात लगा के यहाँ से ढेर सारा सूत्र बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए कोसेक थीटा बराबर होता है एक बटे साइन थीटा, तो इसके जगह पे हम ये ये लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो दो दो घात लगा दें तभी सूत्र बन जाएगा, कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे साइन स्क्वायर थीटा हम लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कोसेक स्क्वायर थीटा के जगह ये हो जाएगा दो, बीच में कुछ नहीं है तो गुणा होगा, इसके जगह क्या लिख देंगे एक बट्टे साइन स्क्वायर थीटा, ठीक ना। तो देखिए अब इसमें केवल साइन आ गया है, मैंने अभी आपको बताया कि साइन कोस में बदलते हैं तो साइन हो गया। अब ऊपर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो बटे यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक और सूत्र होता है, ये सूत्र होता है sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। तो यहाँ से हम दो सूत्र और बना सकते हैं, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा बराबर कोस स्क्वायर को उधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा one minus cos square theta, यहाँ से एक सूत्र बना। अब यहाँ पे ये जो कोस है ना इसको मैं लिख लेता हूँ, ये हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta को उधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए दो बटे हो गया। अब देखिए साइन स्क्वायर थीटा बराबर इतना है तो इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा के बराबर ये है, तो ये हो जाएगा one minus cos square theta, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एल एच एस को मैंने हल किया तो छोटा इतना आ गया है, वो टू दो बटे one minus cos square theta, इसको भी हल करने को उतना ही आ रहा है। तो मैंने आपको बता दिया ना कि एल एच एस को हल करेंगे, आर एच एस को हल करेंगे, दोनों ये सेम आना चाहिए। देखिए सेम सेम बिल्कुल है, तो जब दोनों सेम आ जाते हैं तो समय सिद्ध हो गया। तो हम लिखेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस और यहाँ पे लिख देंगे इति सिद्धम, मतलब सिद्ध हो गया। तो हिंदी में लिखेंगे इति सिद्धम, इंग्लिश में लिखना चाहें तो लिखेंगे हेंस प्रूव्ड। तो इस तरीके से मैंने इसको सिद्ध कर दिया। तो चलिए अब हम लोग दूसरे क्वेश्चन को सिद्ध करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए cot theta plus tan theta बराबर इतना सिद्ध करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एल एच एस, तो एल एच एस पूरा ऐसे लिखना पड़ता है, तो ये हो जाएगा कॉट थीटा प्लस ये हो जाएगा टेन थीटा। तो मैंने आपको अभी बताया कि एल एच एस को लिखेंगे चाहे R H R H S को लिखेंगे, उसमें केवल साइन कोस रहना चाहिए, उसके अलावा कुछ नहीं रहना चाहिए। तो इसमें तो साइन कोस नहीं है, ये तो कॉट टेन है। तो देखिए इनका सूत्र होता है, क्या सूत्र होता है मैं आपको बता दूं। देखिए टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कोस थीटा। तो देखिए टेन थीटा के बराबर हम इतना लिख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं साइन और कोस है, तो इस टेन के जगह हम साइन कोस लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए ये कोट थीटा बराबर होता है कोस थीटा बटा साइन थीटा, ठीक है ना। तो अब वही काम करेंगे, इस कोट थीटा के जगह हम लिख देंगे कोस थीटा बटा साइन थीटा प्लस इस टेन थीटा की जगह लिख देंगे साइन थीटा बटा कोस थीटा, ठीक है ना। इतना लिखने के बाद इसको हल कर लेते हैं। तो देखिए अब देखिए इसको मैंने जब इतना लिखा फार्मूले में तो इसमें अब देखिए केवल साइन कोस दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है, तो वही आपको करना ही है बस, और उसके बाद आपको कैलकुलेट कर लेना है। तो देखिए कोस का इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा cos square theta plus sine का इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये पूरे का बटा नीचे नीचे भी गुणा करते हैं ना, तो ये हो जाएगा sine theta into cos theta. अभी मैंने आपको सूत्र एक बताया था कि sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो ऊपर मैं एक लिख सकता हूँ और नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा sine theta into cos theta. इसको मैं इतना ही रहने देता हूँ। अब मैं आर एच एस को लेकर के छोटा करूँगा, हल करूँगा। तो आर एच एस बराबर क्या है, आर एच एस बराबर है sec theta into cosec theta, तो ये हो जाएगा sec theta into cosec theta, ठीक है ना। तो अब इसमें देखिए हमें केवल साइन कोस में बदलना है, बाकी कुछ नहीं देखना चाहिए। तो देखिए सूत्र अब लगाते हैं, तो सेक थीटा बराबर क्या सूत्र होता है, सेक थीटा बराबर सूत्र होता है एक बटे कोस थीटा, ये इंटू हो जाएगा। कोसेक थीटा बराबर क्या होता है, एक बट्टे साइन थीटा। तो देखिए अब हमने इसको कोस और साइन में बदल लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए ऊपर ऊपर गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा, नीचे नीचे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा cos theta into sine theta. अब ये हो जाएगा, अब देखिए बीच में गुणा है तो इधर उधर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो ये हो जाएगा sine theta into cos theta, ठीक है ना। अब देखिए दोनों, ये देखिए दोनों सेम दिख रहा है, तो बस वही लिख देंगे कि एल एच एस बराबर आर एच एस, और यहाँ पे लिख देंगे इति सिद्धम।